यहाँ मैंने क्या बोला कि ये जो रूल है ना, ये रूल इंटीजर के लिए वैलिड है, ये रूल क्या हमारा आर माइनस जेड के लिए वैलिड है, सॉरी। और ये जो रूल है हमारा एक्स कोई भी रियल नंबर हो but k is any integer. तो अब तुम देखो यहाँ पे क्या है, देख लो ना, ये ऐसे ही वेरीफाई हो जाएगा ना। अगर तुम इसको माइनस, ये अगर ये इंटीजर है, इसको तुम अगर ऐसे लिखोगे तो गड़बड़ हो जाएगा ना, इसका वैल्यू तो माइनस थ्री आ जाएगा और इसका वैल्यू तो माइनस टू आ जाएगा, जो कि आपस में इक्वल नहीं है। तो मैंने क्या बोला कि greatest integer of minus x is equal to minus greatest integer of x minus one, ये कब वैलिड है? When x belongs to R minus z, and greatest integer of minus n is equal to minus greatest integer of n, ये कब वैलिड है? When n belongs to z। और greatest integer of x plus k is equal to greatest integer of x plus k, ये कब वैलिड है? जब x कोई भी रियल नंबर हो एंड k क्या हो हमारा बिलोंग्स टू z। अब हमसे क्या पूछ रहा है, अब हमसे ऐसे पूछ रहा है ना, greatest integer of x minus greatest integer of minus x, इसको पूछ रहा है। तो हमने यहाँ क्या अज्यूम कर लिया कि x हमारा इंटीजर नहीं है, इसको तो एज इट इज रहने दिया। हमने क्या अज्यूम कर लिया कि हमारा x integer नहीं है, तो फिर हमने रूल नंबर थ्री लगा दिया। तो ये तो एज इट इज रह गया, ये माइनस तो ऐसे ही दे रखा है, x integer नहीं है तो फिर क्या होगा, इसका value minus greatest integer of minus one, यहाँ पे हमने क्या करना होगा, x not belongs to z। और फिर एक बार मान लिया क्या कि x हमारा इंटीजर है तो ये तो माइनस होगा, अगर x integer है तो ये क्या हो जाएगा, minus greatest integer of x। यहाँ पे हमने क्या मान लिया, x belongs to z। तो ये हमें क्या मिल गया, ग्रेटेस्ट इंटीजर, ये माइनस माइनस क्या हो गया, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, तो क्या हो गया, two greatest integer of x plus one, ऐसा हो गया if x is not belongs to z। और ये minus minus two greatest integer of x हो गया if x belongs to z। तो ये हमारा रूल आ गया किसका, greatest integer of x minus greatest integer of minus x का। तो इसमें हमें कोई रटने की तो जरूरत पड़ी नहीं इस रूल को, इस रूल को तो हमने फर्स्ट सेकंड और थर्ड से ही डिराइव कर लिया, मतलब फर्स्ट और थर्ड से डिराइव कर लिया, सेकंड की हमें जरूरत ही नहीं पड़ी। अब अगर मैं इस माइनस की जगह ना बीच में प्लस दे देता हूँ, अगर मैं ऐसे लिखूं greatest integer of x plus of minus greatest integer of x, ऐसे लिखूं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको मैं यूज कर सकता हूँ greatest integer of x plus, इसको मैंने लिख लिया minus greatest integer of x minus one, लेकिन यहाँ क्या मानना होगा, if x not belongs to z, ठीक है। और फिर यहाँ क्या बोला, greatest integer of x plus, इसको क्या कर लिया हमने, माइनस ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स लिख लिया। फिर यहाँ क्या बोलना होगा, if x belongs to z। तो ये रूल क्या बन गया, ये minus minus zero minus one if x not belongs to z, और ये क्या हो गया zero If x belongs to Z. ये किसका वैल्यू हो गया? Greatest integer of x plus of minus greatest integer of x. तो इसमें तो मुझे कहीं कोई याद रखने की जरूरत तो है ही नहीं, बस अगर तुम्हें rule number one and rule number two, rule number three याद होगा, यही बात यहाँ लिखा हुआ है। ठीक है, ये रूल नंबर फोर हो गया, ये रूल नंबर फाइव हो गया। अब आ जाओ, ये रूल नंबर फाइव क्या बोल रहा है और रूल नंबर सिक्स क्या बोल रहा है, sorry rule number five and rule number six क्या बोल रहा है। तो रूल नंबर फाइव क्या बोल रहा है, अब एक बात तुम पहले ये बताओ, अगर मैं तुम्हें बोलूं ना कि ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स ये या तो ग्रेटर हो या इक्वल हो टू के, तो एक्स का वैल्यू निकालो, then find, अगर मैं ऐसा क्वेश्चन दूं, find the value of x, x का वैल्यू निकालो, अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स क्या हो, या तो ग्रेटर हो या इक्वल हो टू के, तो एक्स का वैल्यू निकालो। तो इसको कैसे सॉल्व करोगे? एक रियल नंबर लाइन हमने बना लिया, यहाँ पे टू बना लिया, यहाँ पे थ्री बना लिया, यहाँ पे वन बना लिया, ऐसे बना लिया। अब तुम ऐसे सोचो, ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स का क्या होना चाहिए, या तो टू के इक्वल होना चाहिए या टू से बड़ा होना चाहिए। तो हमें एक्स का वैल्यू खोजना है। देखो टू पर ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा, टू, तो एक्स का वैल्यू टू हो सकता है। टू के अगर आगे बढ़ते जाओगे तो सब पे ग्रेटेस्ट इंटीजर टू होगा, तो टू के और थ्री के बीच के सारे रियल नंबर भी एक्स का वैल्यू हो सकता है। अगर तुम सब पे टू होगा, अगर तुमने थ्री लिया तो थ्री, अगर एक्स का वैल्यू थ्री लिया तो ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा, थ्री, तो थ्री भी तो टू से बड़ा है, तो एक्स का वैल्यू थ्री भी हो सकता है। थ्री से आगे बढ़ते जाओ, यहाँ पे थ्री और फोर के बीच में लोगे अगर तुम कोई भी एक्स उठाओगे तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा, थ्री, तो थ्री का थ्री तो है ना ग्रेटर देन टू, तो इसको सेटिस्फाई कर रहा है। फोर लोगे तो फोर भी इसको सेटिस्फाई कर रहा है। कहने का क्या मतलब है कि टू और टू के बाद जितने भी रियल नंबर्स है ना, ये सब इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रहे हैं। समझ में आ रही है बात? अब अगर तुम टू से पहले जाओगे, टू से थोड़ा भी पहले जाओगे, मान लो आगे तुमने 1.98, तो 1.98 का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हो जाएगा, वन, तो one is greater than equals to two, ये तो फॉल्स है ना। तो इसका मतलब है क्या कि टू से जो लेस है ना रियल नंबर, वो एक्स का वैल्यू नहीं हो सकता है। तो फिर एक्स का वैल्यू क्या हो सकता है, या तो टू या टू से ग्रेटर सारे रियल नंबर। ठीक है, बात आ रही है समझ में? एक्स का वैल्यू क्या होगा, टू या टू से ग्रेटर सारे रियल नंबर। अब अगर मान लो कि मैं कोई ऐसे लिख दूं, greatest integer of x is less than equals to minus three, then find the value of x, then find the value of x. ठीक है, तो यहाँ पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे होगा, यहाँ माइनस थ्री, यहाँ माइनस टू, यहाँ माइनस वन, या माइनस फोर माइनस फाइव ऐसे जाएँगे। अगर तुमने एक्स का वैल्यू माइनस थ्री डाला तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर थ्री होता है। तो three is greater than equals to minus three ये तो ट्रू है ना तो इसका मतलब एक्स का वैल्यू हम माइनस थ्री ले सकते हैं। अगर तुमने एक्स का वैल्यू माइनस टू पॉइंट नाइन लिया तो माइनस टू पॉइंट नाइन का भी ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा? थ्री सॉरी माइनस थ्री तो minus three is greater than equals to minus three ये भी करेक्ट है। इसका मतलब हम एक्स का value minus two point nine eight भी ले सकते हैं। अब तुम्हें पता चल गया होगा कि एक्स का वैल्यू अगर हम माइनस थ्री और उससे ग्रेटर लें तो वो सारे एक्स का वैल्यू उसको सेटिस्फाई करेगा। अगर हमने एक्स का वैल्यू माइनस थ्री से लेस लिया फॉर एग्ज़ाम्पल हमने ले लिया माइनस थ्री पॉइंट वन ले लिया तो माइनस थ्री पॉइंट वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा? माइनस फोर तो minus four is greater than equals to minus three ये तो फॉल्स है ना। माइनस फोर तो छोटा होता है ना। माइनस फोर माइनस थ्री के ना ही इक्वल है, या माइनस फोर माइनस थ्री से बड़ा भी नहीं, वो तो छोटा है। तो इसका वैल्यू क्या होगा? इसका मतलब क्या होगा कि x जो होगा वो या तो माइनस थ्री होगा या तो माइनस थ्री से बड़ा होगा। तो अगर मैंने ऐसे तुम्हें लिया greatest integer of x is greater than equals to two तो इसका क्या मतलब हुआ? इंप्लाई किया x is greater than equals to two अगर मैंने लिखा greatest integer is greater than equals to minus three तो यहाँ से हमें क्या पता चला x is greater than equals to minus three अगर मैंने लिखा greatest integer of x is greater than equals to zero तो यहाँ से हमें क्या पता चला x is greater than equals to zero इसी बात को हम जनरलाइज कर देंगे कि ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ़ एक्स अगर greater than equals to two k होगा तो यहाँ से हमें क्या पता चलेगा x is greater than equals to k तो यही हमारा रूल आ गया। इसमें कहीं कोई रटने की तो ज़रूरत है नहीं कि हमें रट गए इसको कि greatest integer of x is greater than equals to k where k is an integer then x is greater than equals to k ऐसा तो हमें ज़रूरत नहीं पड़ा, सिंपल सा हो गया। ठीक है, अब अगर मैं इसको ना ऐसे लिखूं, अब फिर से देखो, अगर मैं ग्रेटेस्ट इंटीजर is सिर्फ़ ग्रेटर देन टू करूँ और मैं बोलूँ कि then find the value of x then find the x का वैल्यू निकालो। तो अब तुम फिर ऐसे देखो, फिर एक नंबर लाइन हम ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे टू डाला, यहाँ पे हमने थ्री डाला, यहाँ पे हमने फोर डाला, यहाँ पे हमने वन डाला, यहाँ पे ज़ीरो डाला। अब ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स का क्या होना चाहिए? दो से बड़ा होना चाहिए। दो के इक्वल भी नहीं होना चाहिए, दो से छोटा भी नहीं होना चाहिए, दो से बड़ा होना चाहिए। तो हमें ऐसा एक्स का वैल्यू खोजना है जिसका ग्रेटेस्ट इंटीजर, मतलब ऐसा इनपुट खोजना है जिस पर आउटपुट, इनपुट हम क्या बोलते हैं? डोमेन के एलिमेंट को। आउटपुट किसे बोलते हैं? उसके रेंज के एलिमेंट को, मतलब इनपुट के क्रॉसपॉन्डिंग जो इमेज होगा उसे हम आउटपुट बोलते हैं। तो इसका मतलब हमें ऐसा इनपुट खोजना है, इसका मतलब हमें ऐसा एक्स खोजना है जिस पर वाई वैल्यू क्या हो, वो y y क्या है? ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ़ x है। Y का वैल्यू तो है ना ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ़ x। हमने फ़ंक्शन में डिफाइन किया ना y is equal to greatest integer of x is equal to f x. तो इसका मतलब हमें ऐसा x खोजना है जिस पर y जो हो ना टू से ग्रेटर हो, टू के इक्वल भी ना हो। तो तुम ऐसे देखो, अगर हमने x का वैल्यू टू लिया तो क्या सेटिस्फाई करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। अगर हमने x का वैल्यू टू यहाँ डाला तो two is greater than two, two का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा? टू होगा। तो two is greater than equals to two, ये तो फॉल्स है ना। अगर हमने x का वैल्यू दो और तीन के बीच में कुछ भी उठा लिया, 2.4 उठा लिया, तो 2.4 का भी ग्रेटेस्ट इंटीजर टू होगा, तो two is greater than two आ जाएगा, ये भी फॉल्स है। अगर हमने ग्रेटेस्ट इंटीजर मान लो टू से पहले उठा लिया, 1.9 उठा लिया, तो 1.9 का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा? 1.9 का ग्रेटेस्ट इंटीजर वन होगा, तो one is greater than equal one is greater than two, ये भी फॉल्स है। इसका मतलब क्या है कि टू से तो हम पीछे जा नहीं सकते, टू से आगे जा सकते हैं। कहाँ तक जा सकते हैं? टू और थ्री, टू नहीं ले सकते और टू और थ्री के बीच का कोई रियल नंबर नहीं ले सकते, because to और थ्री के बीच के सारे रियल नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा? टू। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Two is greater than two, तो अगेन फॉल्स हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि हम पहला जो x का वैल्यू है वो थ्री ले सकते हैं, ठीक है। X का वैल्यू हम क्या ले सकते हैं? थ्री। X का वैल्यू थ्री डालो तो three is greater than two, ये तो ट्रू है। उसके बाद थ्री से कोई भी आगे उठाओ, थ्री और फोर के बीच में कोई भी ग्रेटेस्ट एक्स का वैल्यू लो, वो तो इसको सेटिस्फाई कर जाएगा। थ्री और फोर के बीच के सारे एक्स के लिए ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा? ग्रेटर देन टू होगा, ठीक है। तो थ्री एक्स के बीच का कोई भी वैल्यू लोगे उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर थ्री होगा, जो कि टू से बड़ा है। तो इसका मतलब कि तीन सेटिस्फाई कर गया, तीन और चार के बीच का सारा रियल नंबर सेटिस्फाई कर गया। फोर लेंगे तो ये भी कर जाएगा, फोर और फाइव के बीच लेंगे तो वो भी कर जाएगा। इसका मतलब कि हमारा एक्स का वैल्यू क्या होगा? थ्री और थ्री से ग्रेटर। तो अगर मैंने बोला कि greatest integer of x is greater than two, तो ये क्या इंप्लाई करेगा? X is greater than three. इसको हम क्या लिख सकते हैं? X is greater than two plus one. समझ रहे हो बात को? तो एक निगेटिव में भी लेके दिखा देते हैं। अगर मान लो greatest integer x greater than minus four हो, इसको हमें बोला है कि एक्स का वैल्यू निकालो, तो बस एक रियल नंबर लाइन बना लिया, ये माइनस फोर हो गया, ये माइनस थ्री हो गया, ये माइनस टू हो गया, ये माइनस फाइव हो गया, ये माइनस सिक्स हो गया। ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स क्या होना चाहिए? माइनस फोर से बड़ा होना चाहिए। तो माइनस फोर का ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस फोर, तो अगर मैंने एक्स का वैल्यू माइनस फोर डाला तो हमें क्या मिलेगा? Minus four is greater than minus four, जो कि फॉल्स है। अगर हमने एक्स का वैल्यू माइनस फोर से छोटा डाला, फॉर एग्जाम्पल हमने डाला माइनस फोर पॉइंट टू डाला, तो माइनस फोर पॉइंट टू का तो ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस फाइव हो जाएगा ना। तो again minus five is greater than minus four, वो कि अगेन फॉल्स है। तो इसका मतलब कि हम माइनस फोर ले नहीं सकते, माइनस फोर से पहले नहीं जा सकते। अब माइनस फोर और थ्री के बीच में कोई भी एक्स उठाओ, उसका भी ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस फोर होगा, ठीक है। इसका क्या मतलब है कि माइनस फोर और थ्री के बीच का भी हम कोई रियल नंबर नहीं ले सकते, माइनस फोर नहीं ले सकते, माइनस फोर से पहले पहले नहीं ले सकते। अगर हमने एक्स का वैल्यू माइनस थ्री उठाया तो अगर हमने x का वैल्यू माइनस थ्री लिया तो माइनस थ्री का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा? माइनस थ्री तो minus three is greater than minus four ये तो ट्रू स्टेटमेंट है ना। तो इसका मतलब हमें पहला x का वैल्यू क्या मिल गया? माइनस थ्री अब अगर मैं माइनस थ्री और माइनस टू के बीच का कोई रियल नंबर उठाता हूँ, सबका ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा? माइनस थ्री तो minus three is greater than minus four true इसका मतलब माइनस थ्री ले सकते हैं, माइनस थ्री और टू के बीच का सारा रियल नंबर ले सकते हैं। फिर अगर माइनस टू की बात करते हैं तो माइनस टू का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा? माइनस टू तो minus two is greater than minus four again true है तो इसका मतलब माइनस टू भी ले सकते हैं। तो मैं समझ में आ गया होगा कि माइनस थ्री और माइनस थ्री से बड़ा सारा रियल नंबर ले सकते हैं। तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू क्या होगा? X is greater than minus three इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? X is greater than minus four plus one तो इस बात से हमें क्या इंप्लाई मिला? इसे हमें ये इंप्लाई मिला कि अगर greatest integer of x is greater than k हो where k is any integer तो ये क्या इंप्लाई करता है कि x is greater than k plus one तो ये एक रूल बन गया हमारे पास। इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं होनी चाहिए, सिंपल सी बात कही जा रही है आपको। अब पहला हमारा रूल क्या था? ग्रेटेस्ट इंटीजर है greater than equals to k था। तो यहाँ से हमने क्या बोला था? X is greater than equals to k where k is any integer ठीक है? अब आ जाओ थर्ड रूल में। अगर मैंने तुम्हें एक क्वेश्चन दिया कि greatest integer of x is less than two तो यहाँ से बताओ कि x का वैल्यू क्या होगा। तो कोई बात नहीं, फिर रियल नंबर लाइन बनाया हमने। टू हो गया थ्री हो गया वन हो गया ज़ीरो हो गया। तो अब क्या होना चाहिए कि हमें वो x लेना है जिसका ग्रेटेस्ट इंटीजर दो से छोटा है। तो अगर हमने x का वैल्यू टू लिया तो टू का ग्रेटेस्ट इंटीजर तो टू होगा तो two is less than two ये तो फॉल्स हो गया। अगर हमने x का वैल्यू दो से बड़ा लिया 2.4 ले लिया या 2.1 ले लिया तो 2.1 का ग्रेटेस्ट इंटीजर अगेन 2 तो 2 is less than 2 ये भी फॉल्स हो गया। अगर हमने 3 ले लिया 2 और 3 के बीच में कोई भी x उठाया, उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर 2 होगा तो 2 is less than 2 false हो जाएगा। अगर हमने ग्रेटेस्ट इंटीजर 3 ले लिया तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ़ 3 का क्या होगा? 3 का ग्रेटेस्ट इंटीजर 3 तो 3 is less than 2 ये भी फॉल्स हो गया। इसका क्या मतलब है कि हम 2 नहीं ले सकते और 2 के बाद कोई भी नहीं ले सकते मतलब ये नहीं चलेगा और ये इसके आगे जो है ये सब नहीं चलेगा, कुछ भी नहीं चलेगा। अब टू से पहले आते हैं, टू से पहले आ गया 1.9 तो 1.9 का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हो जाएगा? बोलो 1.9 का ग्रेटेस्ट इंटीजर तो 1 हो जाएगा ना। 1.9 का ग्रेटेस्ट इंटीजर 1 हो जाएगा, जो कि चल जाएगा। 1 is great less than two, ये तो ट्रू है। तो इसका मतलब x क्या होगा? X is less than, हम क्या, हमें क्या लेना है कि वन टू से छोटा, तो x is less than two चल जाएगा।
समझ में आ रही है बात? अगर तुमने x का वैल्यू दो नहीं लेना है, इक्वल लगा दोगे तो फिर गलत हो जाएगा। सिर्फ x क्या होना चाहिए, दो से छोटा होना चाहिए। तो फिर अगर x का वैल्यू दो से छोटा ले लो, 1.9 ले लो, तो 1.9 का ग्रेटेस्ट इंटीजर है वन, तो one is less than two, correct है। इसका मतलब x का वैल्यू 1.9 चल गया। तो टू से छोटा कोई भी ले लो, वन ले लो, वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर अगेन वन, तो one is less than two, true है। जीरो वन के बीच में कोई ले लो, मान लो 0.5 ले लिया, तो 0.5 का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा, जीरो होगा, तो zero is less than two, ये भी ट्रू हो गया। इसका मतलब क्या है कि अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स बोला जाए लेस देन टू हो, तो एक्स का वैल्यू क्या होगा, लेस देन टू। ये तो मैंने पॉजिटिव इंटीजर के लिए बोल लिया, निगेटिव इंटीजर के लिए भी ट्रू है। अगर तुम एक्स का ये टू की जगह माइनस टू डाल दो या माइनस फोर डाल दो, तो भी एक्स क्या होगा, लेस देन माइनस टू होगा। तो यहाँ से हमें क्या मिल गया कि अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स क्या हमारा लेस देन के है, where k is any integer, तो इसका क्या मतलब होगा, x is less than k where k is any integer. अब अगर मान लो कि तुमसे ऐसे, ये रूल नंबर हमारा क्या हो गया, पहला, दूसरा, ये हो गया तीसरा, चौथा रूल की बात कर रहे हैं। अगर greatest integer of x less than equals to मान लो टू है, अब फिर बोल रहा है कि एक्स का वैल्यू निकालो क्या होगा, तो कोई बात नहीं, फिर रियल नंबर लाइन बनाए, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, वन हो गया, जीरो हो गया, ऐसे हो गया ना। तो बताओ टू के इक्वल आप ही आना चाहिए, तो अगर हमने एक्स का वैल्यू टू लिया तो ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हो जाएगा, टू के इक्वल, तो ये चल जाएगा। अगर हमने एक्स का वैल्यू ना, अगर हमने एक्स का वैल्यू, अगर हमने एक्स का वैल्यू क्या ले लिया, टू और थ्री के बीच में ले लिया, एक्स का वैल्यू अगर हमने टू और थ्री के बीच में ले लिया तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हो जाएगा बताओ, उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर हमारा हो जाएगा टू। अगर हमने x का वैल्यू टू और थ्री के बीच में लिया तो ग्रेटेस्ट इंटीजर टू हो जाएगा, तो two is equal to two चल जाएगा। अगर हमने x का वैल्यू थ्री ले लिया तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, तो ये नहीं ले सकते, because three लेंगे तो थ्री का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा, थ्री, तो three is neither less than two nor equals to two, तो ये नहीं चलेगा, तो इसके बीच का सब चल जाएगा। अगर तुमने x का वैल्यू टू से छोटा लिया ना तो वो भी चल जाएगा, इसका मतलब ये हो जाएगा। तो यहां से क्या होगा, x क्या होगा, लेस देन बोलो टू प्लस वन हो जाएगा, ऐसे लिख सकते हैं ना। अगर ये माइनस टू होता ना तो भी क्या होता, x is less than minus two plus one, x is less than minus one आ जाता। चलो लेके दिखा दे रहा हूँ। अगर हमने ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स लिया, ले लिया less than equals to minus three, तो कोई बात नहीं है, हमने यहाँ माइनस थ्री ले लिया, ये हमने ले लिया माइनस टू ले लिया, हमने माइनस वन ले लिया, माइनस फोर ले लिया, ऐसे ले लिया। अब क्या बोला है, उस एक्स को निकालो जिसका ग्रेटेस्ट इंटीजर या तो माइनस थ्री के इक्वल होगा या तो माइनस थ्री से छोटा होगा।
तो बताओ माइनस थ्री पे ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस थ्री होगा तो ये माइनस थ्री चल जाएगा। अगर मैं माइनस थ्री और टू के बीच में लूँ ना कुछ भी, माइनस थ्री और टी टू के माइनस टू के बीच में, तो उसका भी ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा, माइनस थ्री, तो वो भी एक्स का वैल्यू चल जाएगा। बट अगर मैंने एक्स का वैल्यू माइनस टू ले लिया फिर गड़बड़ हो जाएगा। अगर माइनस टू लिया तो माइनस टू का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा, माइनस टू का ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस टू होगा। तो माइनस टू माइनस थ्री से ना ही छोटा है और माइनस टू माइनस थ्री से ना ही इक्वल, ना माइनस टू माइनस थ्री के इक्वल है, तो ये नहीं चलेगा। तो हमें क्या पता चल गया, सब चल जाएगा। तो यहाँ से हमें क्या होगा, एक्स क्या होगा, ये लेस देन हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा बताओ, minus three plus one, equal नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या पता चल गया कि अगर greatest integer of x is less than equals to k हो तो ये क्या इंप्लाई करेगा, x is less than k plus one, where k is any integer, ठीक है। तो यही बात बताई जा रही है आपको। यहाँ पे ये six seven eight and nine ये रूल दे रखा है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि सिर्फ ये तीन रूल याद रखना तुम्हें, बाकी ये फोर फिफ्थ लॉजिकली फर्स्ट और थर्ड से डिराइव हो गया, और फिफ्थ फोर और फिफ्थ डिराइव हो गया, six seven eight nine then and there आप निकाल सकते हो। अगर मान लो कि ऐसा क्वेश्चन हो जाए ना, greatest integer of x is less than two, तो तुम्हें फॉर्मूला याद थोड़ी ना करना है। जितने टाइम में तुम फॉर्मूला याद करोगे उतने टाइम में तुम क्या करोगे।